The so called made in Pakistan brand Decode वालों ने पाकिस्तान मार्केट में दो स्मार्टफोन लॉन्च कर दिए हैं, डिकोड बोल्ट टू और decode Sygnal two Pro smartphone. Sygnal 2 Pro smartphone की अगर बात करूं तो ये जो स्मार्टफोन छब्बीस हज़ार रुपये के प्राइस में लॉन्च कर दिया है, तीन जी बी रैम चौंसठ वाले वेरिएंट में। और आई थिंक मुझे नहीं लगता कि ये जो स्मार्टफोन अपनी प्राइस को जस्टिफाई करता है। This is the Decode Sygnal 2 Pro smartphone आपके सामने। एंड अगर लुक की बात हो तो ये जो स्मार्टफोन है बहुत ही ज़्यादा इंस्पायर्ड है आईफोन के स्मार्टफोन से। आप देख सकते हैं स्मार्टफोन की रियर साइड पर तीन कैमरास देखने को मिल रहे हैं, एलईडी फ्लैश लाइट है, एक सेमी बॉक्स डिज़ाइन के साथ ये स्मार्टफोन आता है। रियर साइड पर फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया गया है और ये जो स्मार्टफोन है अभी के लिए सिर्फ ग्रीन कलर में रिवील हो चुका है। इसके अलावा एक ब्लैक कलर है और एक वाइट कलर आपको देखने को मिल जाता है। जो बिल्ड क्वालिटी वो प्लास्टिक की है, जो फ्रेम वो भी आपको प्लास्टिक का ही देखने को मिल जाता है। लुक वाइज अगर मैं बात करूँ तो नो डाउट मुझे कोई भी यहाँ पर परेशानी नहीं। इनफैक्ट मैं इस डिज़ाइन को पसंद करता हूँ क्योंकि बहुत से लोग हैं जो कि इस प्राइस कैटेगरी में एवी आईफोन के जो कॉपी होते हैं, बिल्कुल जो चीप किस्म के कॉपी होते हैं आईफोन के चक्कर में बाई कर लेते हैं। उससे अच्छा है कि आप एक प्रॉपर एंड्रॉयड स्मार्टफोन बाई कर सकते हो। आईफोन का मज़ा भी आपको डिज़ाइन वाला मिलेगा और वैसे भी ओवरऑल एक डिसेंट किस्म की परफॉर्मेंस भी आपको देखने को मिल जाएगी। Decode Sygnal 2 Pro smart का जो डिस्प्ले वो इतना ज़्यादा मज़ेदार किस्म का डिस्प्ले नहीं है। इस स्मार्ट में दिया गया 6.52 इंच का एक एच जी प्लस रेजोल्यूशन वाला I P S display जो कि एक ड्यू ड्रॉप नॉच के साथ आता है और अनफॉर्चुनेटली ये जो स्मार्टफोन है किसी भी तरह की हाई रिफ्रेश रेट के साथ नहीं आता। इस स्मार्ट का जो डिस्प्ले बहुत ही ज़्यादा एक ऑर्डिनरी किस्म का डिस्प्ले है, डे टू यूजेज के लिए ठीक है, गुजारे लायक किस्म का आप व्यूइंग एंगल जो है वो गुजारा कर देगा, लेकिन बहुत ज़्यादा मज़ेदार नहीं है। ना यहाँ पर फुल एच डी प्लस रेजोल्यूशन है, ना यहाँ पर हाई रिफ्रेश रेट आपको देखने को मिलता है, जो कि इस प्राइस रेंज में हमारे पास अमूमन इन्फिनिक्स और टेक्नो के स्मार्ट में आराम से देखने को मिल जाता है। तो मैं आपको डिस्प्ले वाइज तो ये बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं कर सकता हूँ। आपको और भी स्मार्ट की तरफ जाना चाहिए, इन्फिनिक्स आर ट्वेल्व आई की तरफ जाना चाहिए, या फिर मैं आपको बता दूँ कि टेक्नो कैमन एटीन टी की तरफ आपको जाना चाहिए। और इसके अलावा और भी स्मार्टफोन हमारे पास मौजूद है। लिहाजा ये जो डिस्प्ले ये बहुत ही ज़्यादा ऑर्डिनरी, बहुत ही ज़्यादा बिलो एवरेज का डिस्प्ले यहाँ पर यूज़ किया गया है। Decode Sygnal 2 Pro smart में यहाँ पर मीडियाटेक हीलियो जी ट्वेंटी फाइव का प्रोसेसर दिया गया है। जी ट्वेंटी फाइव बहुत ही एक कमज़ोर किस्म का, बहुत ही ज़्यादा मामूली किस्म का प्रोसेसर है। ट्वेल्व नैनोमीटर के फैब्रिकेशन पर बेस प्रोसेसर है। ये गेमिंग के लिए नहीं है, हैवी टास्क के लिए नहीं है, नॉर्मल यूजेज में भी ये बहुत ही ज़्यादा थका देने वाला काम साबित हो सकता है। ये लैग करेगा और बहुत ही ज़्यादा आपको हीटिंग का इशू भी हो सकता है, क्योंकि जो प्रोसेसर है बहुत ज़्यादा कैपेबल ही नहीं, बहुत ज़्यादा एक ऐसा प्रोसेसर है जो कि बिल्कुल भी चलाने की काबिल ही नहीं है। इस प्राइस रेंज में हमारे पास ओप्पो और वीवो वाले भी जी थर्टी फाइव प्रोवाइड कर रहे हैं, तो फिर ये डिकोड वाले कौन सी बला है। आपको अपनी मार्केट वैल्यू का अंदाज़ा नहीं है कि ये जो स्मार्टफोन अभी छब्बीस हज़ार में मिल रहा है तो दुकान पे वापस जाओगे तो कोई बीस हज़ार में भी आपसे बाई नहीं करेगा। डिकोड की इतनी वैल्यू है तो आप क्यों अपने पैसे इस स्मार्टफोन में बर्बाद करोगे जहाँ पर आपको जी ट्वेंटी फाइव छब्बीस हज़ार में मिल रहा है। लेकिन यहाँ पर सिर्फ प्रोसेसर की बात ही नहीं है, छब्बीस हज़ार में सिर्फ तीन जी बी का रैम ही आपको मिल रहा है, तो ये भी अपने आप में एक अजीब किस्म की दास्तान है। और यहाँ पर जो स्मार्टफोन चौंसठ वेरिएंट के साथ आता है, E double M C five point one का स्टोरेज टाइप है और एंड्रॉइड ट्वेल्व आपको देखने को मिल जाता है। परफॉर्मेंस वाइज तो मैं आपको बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं कर सकता। आपके पास और स्मार्टफोन जो कि ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ, इन्फिनिक्स और टेक्नो के स्मार्टफोन आप बाई कर सकते हो। स्पार्क नाइन सीरीज, स्पार्क एट सीरीज़ की बात करूँ या फिर हार्ट ट्वेल्व आई स्मार्टफोन की अगर मैं बात करूँ तो ये स्मार्टफोन बिल्कुल भी अपने प्राइस को जस्टिफाई करते हैं। इस स्मार्टफोन की तरफ आपको बिल्कुल भी नहीं जाना चाहिए। Decode Sygnal 2 Pro smartphone की रियर साइड पर तीन कैमरा है। जो मेन कैमरा है वो तेरह मेगापिक्सल का दिया गया और दो फालतू के सेंसर है और दोनों की वीजीए सेंसर ये जीरो पॉइंट एट मेगापिक्सल और जीरो पॉइंट एट मेगापिक्सल का कैमरा आपको देखने को मिल जाते हैं। जबकि अगर हम फ्रंट की बात करें तो ड्यू ड्रॉप नॉच में आठ मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया है। कैमरा वाइज भी आप देख सकते हैं बहुत ही ऑर्डिनरी किस्म के कैमराज है, कोई भी यहाँ पर एक्साइटिंग चीज़ नहीं है। Decode Sygnal 2 Pro smartphone maximum full H D plus पे रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, फ्रंट कैमरा से भी और रियर कैमरा से भी। ज़्यादा कमाल के कैमरास तो बिल्कुल भी नहीं है, लेकिन अच्छी बात है कि एटलीस्ट आठ मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा ये स्मार्टफोन का प्लस पॉइंट है। आज के टाइम पर कुछ ब्रांड्स इस प्राइस रेंज में हमारे पास सिर्फ पाँच मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा लेके आते हैं, जो कि बिल्कुल भी एक शॉकिंग चीज़ होती है, समझ से बाहर होती है। तो ये चीज़ मैं समझता हूँ कि अच्छा है, लेकिन ओवरऑल अगर देखा जाए तो देखो वही बात आ गई कि डिकोड की जो यहाँ पर मार्केट वैल्यू वो इतनी ज़्यादा नहीं है। स्मार्टफोन की परफॉर्मेंस कैसी है, आफ्टर सेल सर्विसेज कैसी है, वो एक अलग कहानी है, जो कि I guess मुझे नहीं लगता कि ये जो स्मार्टफोन है इस प्राइस ग्रेड में इन स्पेक्स को यहाँ पर जस्टिफाई करता है। स्मार्टफोन यहाँ पर पाँच एम एच की बड़ी बैटरी दी गई, अच्छी बात है, बट ये जो स्मार्टफोन है किसी भी तरह की फास्ट चार्जिंग के साथ नहीं आता। नॉर्मल चार्जिंग आपको देखने को मिल जाती है, जहाँ पर आपको ये जो स्मार्टफोन है three point five M M audio jack के साथ आता है और ये जो स्मार्टफोन है यू एस बी पोर्ट के साथ आता है, टाइप सी पोर्ट भी आपको देखने को नहीं मिलता। तो ओवरऑल अगर टू बी ऑनेस्ट अगर हम देखें तो ये स्मार्टफोन मैं आपको रिकमेंड नहीं कर सकता। मैं आपको क्यों रिकमेंड करूँ? अगर ये कंपटीशन से ऊपर की चीज़ें देता तो शायद मैं थोड़ा बहुत सोच सकता था कि ठीक है नया ब्रांड है लेकिन चलो स्पेक्स तो अच्छा दे रहे हैं। यहाँ पर तो उल्टी गंगा बह रही है, एक तो आपका मार्केट वैल्यू ही नहीं है, ऊपर से आप स्पेक्स भी इतने डाउनग्रेडेड दे रहे हो। इससे तो कई गुना ज़्यादा मैं इन्फिनिक्स और टेक्नो के स्मार्टफोन समझता हूँ, जो कि इस प्राइस कैटेगरी में अभी भी स्मार्टफोन महंगे तो हो चुके हैं, लेकिन स्टिल आई थिंक वो जस्टिफाई ज़्यादा करते हैं। तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप उस स्मार्टफोन की तरफ जाइए, न कि decode Sygnal 2 Pro जो कि आईफोन की एक चीप कॉपी है। अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।